श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, अगर आप लोगों की कोई समस्या है, कोई विशेष मनोकामना है, जिस कामना के लिए या जिस समस्या के लिए आपने सभी व्रत करके देख लिए हैं, पशुपतिनाथ का व्रत भी करके देख लिया है, सब उपाय करके देख लिए हैं, कोई उसमें आपको फ़र्क दिखाई नहीं दे रहा है, भगवान भोलेनाथ आपकी वह मनोकामना या दुख समस्या को दूर नहीं कर रहे हैं, तो दोस्तों आपने अगर किसी समस्या के लिए, किसी मनोकामना के लिए सब काम करके देख लिए, कुछ काम नहीं कर रहा है, तो आखिरी में एक छोटा सा उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। ये उपाय आपकी वह मनोकामना या वह दुख समस्या को ज़रूर दूर कर देगा। करना क्या है दोस्तों, आपको इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, प्रातःकाल सुबह सुबह। करना क्या है, एक बेलपत्री लेना है आपको। आप जानते हैं कि एक बेलपत्री में तीन पत्तियाँ होती हैं। दो जो साइड की पत्तियां होती हैं वो ब्रह्मा और विष्णु की होती हैं, और जो एक बीच वाली बड़ी पत्ती होती है वो भगवान भोलेनाथ शिव शंभू की होती है, भोले बाबा की होती है। तो आपको करना क्या है कि शिव जी के मंदिर पहुंच जाना है एक बेलपत्री को लेकर, शिव जी की शिवलिंग के आसपास बैठ जाना है। बैठने के बाद अपनी बेलपत्री को सीधे हाथ की हथेली में रखिए और जो बीच वाली बड़ी पत्ती होती है उस बीच वाली बड़ी पत्ती पर आपको थोड़ा सा शहद लगाना है और पूरे में फेर देना है। कितना? थोड़ा सा शहद लगाना है और पूरे में फेर देना है, सिर्फ बीच वाली पत्ती में, साइड की पत्ती में कुछ नहीं करना है, सिर्फ बीच वाली पत्ती में थोड़ा सा शहद लगाकर उसमें पूरे में फेर देना है। फेरने के बाद अब इस बीच वाली पत्ती को पकड़कर, मतलब बेलपत्री को जैसे पकड़ते हैं वैसे पकड़कर आपको इस बेलपत्री को शिवलिंग के बिल्कुल सामने चिपका देना है। मतलब सामने से जब हम शिवलिंग को देखते हैं ना, तो जो स्वरूप आपको दिखाई देता है, तो सामने से आपको इस बेलपत्री को शिवलिंग के ऊपर चिपका देना है। चिपक इसलिए जाएगी क्योंकि आपने शहद चिपका दिया है, ठीक है। तो शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर दो या शिवलिंग के ऊपर बिल्कुल सामने के सामने चिपका दो। चिपकाने के बाद अपने सीधे हाथ की हथेली उसी बेलपत्र के ऊपर शिवलिंग के ऊपर मतलब रख लो या स्पर्श करा लो और भगवान से आंखें बंद कर कर अपनी मनोकामना या दुख समस्या बोल दो। जो दुख समस्या या मनोकामना आपकी सभी काम करने से नहीं हो रही है, मतलब व्रत भी आपने कर लिया, उपाय भी आपने कर लिया, नहीं वो काम पूरा हो रहा है, तो इस उपाय को करते हुए अपने सीधे हाथ के हथेली को उस बेलपत्री पर रखते हुए भगवान शिव से आंखें बंद कर कर अपने मन की बात, दुख समस्या बता दो, मनोकामना बोल दो और भगवान के प्रार्थना मतलब हाथ पैर पड़कर प्रार्थना करके भगवान से आशीर्वाद लेके अपने घर वापस आ जाओ। इस उपाय को अगर आप लोग कर लेते हैं तो विश्वास मानिए आप जिस कामना के लिए, जिस समस्या के लिए आप ये उपाय करेंगे, आपकी वह दुख समस्या, वह मनोकामना बहुत ही जल्द पूरी हो जाएगी। करके ज़रूर देखिए, कोई भी समस्या आती है कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।